कि अज़े देख लेता हूं पहले रूकी एक बर हाँ बारा सत्रा बज़े तो दोस्तों मैं जो है अभी एक प्रोग्राम अटेंड करनी के लिए जा रहा हूं हमारे गोणवणा इनुवर्सिटी में आज दो अक्टूबर है इसलिए प्रोग्राम रखा गया है मुझे में नहीं पता किस ते रखा गया है तो चलिए जाकर पूछ लेते हैं कि प्रोग्राम किसले रखा गया है और वहलों जोस्तों तो कैसे आप सभी उमेदें आप सभी अच्छे होंगे और मेरे इस ब्लॉक में आप लोगों का वेलकम है आगया है चलिए इन दो भाई से कुछ पता है का इस बारे में कुछ पता रहे हैं तो चलिए आगे भी हम जाके बात करेंगे तब तक मैं खाना खाके आता हूँ कि सोचा था कि आज का दिन बढ़िया रूम पे रह के आराम करूंगा मगर मेरे किस पर भगवान ने अईसा लिखा मुझे क्या पता था आए आए आपको मेरे कुछ दोस्तों से मिलाते हैं तो आपका नाम क्या है अच्छ आपका ना राहूल अच्छ और हम जो सभी जो है अभ अगर अगर मिलेंगे तो भी पताएंगे आपको क्या क्या हो रहा है दोस्तों यह देखिए बाहर से कुछ पेंडल ऐसा दिख रहा है और वो रही हमारी उनुवर्सिटी अब हम यहाज से एंटर करने वाले थोड़ी दिर में दोस्तों सामने जो है मेरे कुछ कमीने दोस्त बैटे है मैं इनके पास जाओंगा नहीं मैं गरीब इंसा नहीं पीछे बैठ जाता हूँ और कर भी क्या सकता हो मैं आप जो है मुझे बेटनी के लिए शीट मिल्चों के लिए पड़ी वज़े शीट मिल्चूडी है और यहा देखते आगे चाहा होता है आज का जो प्रोग्राम था बिल्कुल सक्सेस्पूल रहा प्रोग्राम हो चुका है शाम के पाच बज़े सभी निखाना खाए और खाना काके सभी अपने अपने घर जा चुके है अब देख सकते हैं कुछ प्लास्टिक की चोटी चोटी बॉट चुकी है स्टेजपूरा एकदम खाली हो चुका है हमारे एक भाईया आप जो है बड़े मैहत कर रहे है आई चलिए उनसे थोड़ा बात करके देखते हैं कि भाईया कहां से है और भाईया को यहाँ पर कितनी रोजी मिल रही है नमस्ते भाईया आप कहा से हैं एंपी से हैं का नम कहा है फिर हले है अधिकित आपका अधिय पुरा नम आपका माल भी हो यह निक है अभीस मतलब में घं को जैसे लोगidad कि आपर ऑगलाशाल सेसे ओना काम करते हैं आपका अधे हैं तो दोस्तों आपने देखा हमने दो बहिया जिससे बहुत अच्छी तरिके से बाते किया और उन्हें ने हमें काफी कॉफिट भी किया आपको इस मेरे ब्लॉग में बहुत कुछ देखने को मिलेगा हमारे से उनिवर्सिटी के बारे में जो आज का प्रोग्राम था तो मैं एक छोटी सी ब्लॉग में आपको इस सारी चीजे दिखाने की कोशिश की है थेंक यू एंड लेवरू टेक कियर